Hello everyone, welcome back to your own channel Scientia. अगर आप लोग भी पी टेट और सी टेट एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब आवर चैनल अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो, और वीडियो को डेली लाइक कीजिए, अपनी फीडबैक ज़रूर दीजिए। आज हम हमारी साइंस की सीरीज़ को कंटिन्यू करेंगे। Let us start. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है इलेक्ट्रिक करंट एंड सर्किट। आज हम डिटेल में बात करेंगे इलेक्ट्रिक करंट के बारे में एंड इलेक्ट्रिक सर्किट के बारे में। इनके रिलेटेड जितनी भी टर्म्स हैं उनको आज क्या है डिटेल में बात करेंगे, सो that आपका ये कंसेप्ट्स क्या है क्लियर हो चुके हो जाएं। सॉरी, let us start. हमारा फर्स्ट टॉपिक है इलेक्ट्रिक करंट। इलेक्ट्रिक करंट क्या होता है उससे पहले मैं आपको बता दूं कि जो टर्म है चार्ज, जो क्यू से इंडिकेट की जाती है, वो क्या होती है। चार्ज क्या होता है, जस्ट अ सेकेंड। चार्ज क्या होता है सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं। चार्ज क्या है, किसी भी चीज़ को अट्रैक्ट करने की पावर, या फिर बोल सकते हैं एक प्रॉपर्टी जिसमें आप क्या है किसी चीज़ को अट्रैक्ट करते हो या फिर रिपेल करते हो। वो सब्सटेंस, जो भी सब्सटेंस ऐसी प्रॉपर्टी एक्वायर करता है उनको क्या बोलते हैं, चार्जेस। चार्जेस पॉजिटिव भी हो सकते हैं और नेगेटिव भी हो सकते हैं। जो चार्ज हैं वो फ्लो करते हैं high potential to low potential always flow करेंगे। और यहीं पे हम बात करते हैं हमारे इलेक्ट्रिक करंट की। तो इलेक्ट्रिक करंट क्या होता है, जब फ्लो होता है चार्जेस का किसी भी सर्किट में उसको क्या बोलते हैं हम, इलेक्ट्रिक करंट बोलते हैं। फ्लो ऑफ चार्जेस भी बोल सकते हो कि इसमें कंडक्टर में, क्योंकि इंसुलेटर में तो फ्लो ही नहीं करते हैं। ठीक है जी। जब चार्ज पार्टिकल्स मूव करते हैं या फ्लो करते हैं तो क्या है, इलेक्ट्रिक करंट प्रोड्यूस होता है। क्लियर है। तो इलेक्ट्रिक करंट, आप करंट को क्या लिख सकते हो, Q by T, charge per unit time. कितने टाइम में क्या है चार्ज या फिर इलेक्ट्रॉन्स मूव कर रहे हैं या फ्लो कर रहे हैं उनको क्या बोला जाता है, इलेक्ट्रिक करंट। जैसे आप डायग्राम में देख सकते हो यहाँ पे सेल लगाया हुआ है जो पॉजिटिव और नेगेटिव दो टर्मिनल होते हैं। ये जो वायर्स हैं इनमें क्या है इलेक्ट्रॉन्स फ्लो कर रहे हैं, जिनकी वजह से ये बल्ब क्या है, फिलामेंट क्या है, ग्लो कर रहा है। क्लियर है आपको टर्म ये इलेक्ट्रिक करंट, आई होप समझ आ चुका है। करंट को हमेशा याद रखना अम्पियर में मेयर किया जाता है। अम्पियर इसकी यूनिट है मेयर करने के लिए। क्लियर। आपने यही टर्म्स इतना ही सफिशेंट है, बस यही पता होना चाहिए। एक तो फॉर्मूला और आप इसको मेयर किससे करते हो। चार्जेस टू टाइप के होते हैं, पॉजिटिव एंड नेगेटिव। और हमेशा क्या है, high potential to low potential क्या है, इलेक्ट्रिक चार्ज फ्लो करेगा। क्लियर।
नेक्स्ट बात करते हैं टाइप्स ऑफ करंट की। करंट की कौन कौन सी टाइप्स हैं? मेनली टू टाइप्स हैं। एक तो है डीसी डायरेक्ट करंट और एक है AC alternative current. Direct current क्या होता है? पहले तो एक चीज़ याद रखने वाली है कि इनमें डायरेक्शन क्या होती है? सेम। जब करंट फ्लो करता है सेम डायरेक्शन में, क्लियर, करंट फ्लो करता है सेम डायरेक्शन में, एस टी लिख दिया मैंने, तो उनको क्या बोलते हैं? डायरेक्ट करंट। एग्जाम्पल के लिए बैटरी, जो सेम करंट का ग्राफ बनता है वो बना देते हैं यहाँ पे। पहले सेम करंट में क्या होता है, देखिए स्ट्रेट होता है, ये टाइम के विद रिस्पेक्ट टू मूव कर रहा है, यहाँ पे करंट के विद रिस्पेक्ट टू ऐसे स्ट्रेट ग्राफ आएगा, तो उसको कौन सा बोलते हैं? डायरेक्ट करंट का ग्राफ। क्लियर है। इसके बाद बात करते हैं अल्टरनेटिव करंट। अल्टरनेटिव करंट क्या होता है? वो करंट जब क्या है, करंट चेंज हो विद रिस्पेक्ट टू डायरेक्शन, इसमें जो डायरेक्शन होगी वो कौन सी होगी? ऑपोजिट डायरेक्शन होगी। डायरेक्शन क्या होगी? चेंज होगी, डायरेक्शन सेम नहीं होगी, डायरेक्शन क्या होगी? चेंज होगी। देखिए विद रेगुलर इंटरवल्स का मतलब जो क्या है टाइम है वो इक्वल इंटरवल्स में होगा। इनका जो ग्राफ बनता है वो ऐसे बनता है, क्लियर। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे टाइम मूव करते क्या है, करंट फ्लो करता है इधर वाली साइड। तो देखिए ऐसा ग्राफ होता है किसका? अल्टरनेटिव करंट का। क्लियर है। इसके बाद बात करते हैं relation between electric current and potential difference. इनकी बात करते हैं कि इनमें कौन सा रिलेशन है। उसके पहले आपको ये पता होना बहुत ज़रूरी है कि पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है। पोटेंशियल डिफरेंस बोलते हैं हम जब वर्क किया जाए per unit charge, work done per unit charge, just a second, work done per unit charge, उसको क्या बोलते हैं? पोटेंशियल डिफरेंस बोलते हैं। पोटेंशियल डिफरेंस को मेयर किया जाता है वोल्ट्स में, या आपने याद रखना है कि पोटेंशियल डिफरेंस दो पॉइंट्स में कितना है, दो पॉइंट्स के बीच में जब इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है, किसके इक्वल है, वर्क डन बाय चार्ज की। तो इनमें रिलेशन क्या है, पोटेंशियल डिफरेंस दो पॉइंट्स के बीच में जब होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है करंट में, मीन्स जितना पोटेंशियल डिफरेंस होगा उतना ही करंट होगा। इसको ओम्स लॉ भी बोलते हैं, ओम्स लॉ भी बोलते हैं। इसमें V I is equal to V by I is equal to R, constant लगाएंगे यहाँ पे, V is equal to R I, यहाँ पे बन जाएगा V by I is equal to R. I hope आपको ये टर्म क्लियर हो चुकी है। आर मीन्स रेजिस्टेंस, वो पोटेंशियल डिफरेंस को मेयर करते हैं वोल्ट में, करंट को मेयर करते हैं अम्पियर में, एंड रेजिस्टेंस को मेयर करते हैं ओम्स में। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, और ये ग्राफ भी इसी चीज़ का है। ग्राफ कैसे मूव कर रहा है, स्ट्रेट, ठीक है जी, with respect to current and potential difference. Resistance क्या है हमारा, कांस्टेंट है। क्लियर है ये आपको टर्म। नेक्स्ट बात करते हैं Components of electric circuit. Electric circuit के कौन कौन से कंपोनेंट है? पहली बात तो जब भी इलेक्ट्रिक सर्किट की बात होगी जिसमें करंट फ्लो कर रहा है, बल्ब ऑन हो रहा है, वो कौन सा होगा? कॉन्टीन्यूज होगा। अगर कॉन्टीन्यूज होगा तभी उसमें क्या है, इलेक्ट्रॉन्स क्या करेंगे, फ्लो कर पाएँगे। क्लियर? तो दूसरी बात क्या है, जो कंपोनेंट्स हैं उसमें क्या है, कौन कौन से कंपोनेंट है? देखिए पहला तो bulb, switch, battery. Battery means more than one cell. देखिए ये सेल है, प्लस माइनस। अब एक से ज़्यादा अगर मैं सेल को ज्वाइन कर दूँ पॉजिटिव नेगेटिव, तो ये क्या बन जाएगी, आपकी बैटरी बन जाएगी। इसके बाद रजिस्टर एंड वायर्स कनेक्ट करने के लिए, ये क्या आपके कंपोनेंट्स हैं किसके, इलेक्ट्रिक सर्किट के। ये इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स हैं, ठीक है जी। ये आपको पता होना चाहिए, ये भी पता होना चाहिए आप इनको इंडिकेट कैसे करते हैं, कौन कौन से इनके सिंबल्स हैं। I hope आपको यहाँ तक क्लियर हो चुका है। नेक्स्ट बात करते हैं इलेक्ट्रिक सेल। अब इलेक्ट्रिक सेल क्या होता है? इलेक्ट्रिक सेल एक ऐसा डिवाइस है जो क्या है, वेट डिवाइस है, डिवाइस है जो क्या करता है, केमिकल एनर्जी को, केमिकल एनर्जी को कन्वर्ट कर देता है इलेक्ट्रिक एनर्जी में। केमिकल एनर्जी को कन्वर्ट करता है इनटू इलेक्ट्रिकल एनर्जी। लिख देती हूँ मैं यहाँ पे इनटू इलेक्ट्रिकल एनर्जी। प्लीज़ थोड़ी सी हैंड राइटिंग प्रॉब्लम है, आप थोड़ा सा आप एडजस्ट कर लेंगे। इनटू इलेक्ट्रिकल एनर्जी, क्लियर है। उनको क्या बोलते हैं हम, इलेक्ट्रिक सेल। सेल एक ऐसा सोर्स है जिसमें ईएमएफ क्या रहती है, कांस्टेंट। ईएमएफ क्या रहती है, कांस्टेंट। बट जो करंट है वो कांस्टेंट नहीं रहता, करंट कांस्टेंट नहीं होता, वो चेंज होता रहता है सेल में। क्लियर है? I hope ये टर्म आपको क्लियर है। इन्हीं के बेसिस पे क्या है, कॉम्बिनेशन होता है सेल्स का। अगर टू और मोर सेल मीन्स ज़्यादा सेल ज्वाइन करते हैं तो वो क्या है, बैटरी बन जाती है। अगर तो वो क्या है, एक तो बन जाता है पैरेलल कॉम्बिनेशन, एक बन जाता है सीरीज में कॉम्बिनेशन। टू टाइप्स का कॉम्बिनेशन बन जाता है। क्लियर? मैं यहाँ पे ड्रा कर देती हूँ। जो तो सीरीज वाले होते हैं वो तो ऐसे होते हैं, सॉरी, ठीक है जी। ये तो हो गए सीरीज वाले कॉम्बिनेशन, मीन्स टू टू, यहाँ पे पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव, ऐसे क्या है आपस में कंबाइन कर जाते हैं। अगर मैं बात करूँ पैरेलल की तो वो क्या होता है, पैरेलल ही होते हैं, जैसे ऊपर पॉजिटिव नेगेटिव, फिर नीचे पॉजिटिव नेगेटिव। जस्ट अ सेकेंड, दोबारा ही कर लेते हैं ये। यहाँ पे थोड़ी सी मैं इरेज कर दूँ, हाँ जी, जस्ट अ सेकेंड, पैरेलल ये, ये कॉम्बिनेशंस दोबारा कर लेते हैं। हाँ जी, अगर तो मैं सीरीज़ की बात करूँ तो क्या होते हैं सर्किट में, क्या है सीरीज़ में कनेक्ट किए जाते हैं positive negative terminal, then positive फिर नेगेटिव, पॉजिटिव फिर नेगेटिव, ऐसे करके यहाँ पे नेगेटिव फिर पॉजिटिव। अगर मैं बात करूँ पैरेलल की तो जैसे ऊपर पॉजिटिव नेगेटिव फिर नीचे भी पॉजिटिव नेगेटिव, ऐसे ये क्या है पैरेलल ही आपस में क्या हो जाते हैं, ज्वाइन हो जाते हैं। I hope आपको समझ आ चुका है पॉजिटिव नेगेटिव, क्लियर। इसके बाद बात करते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक की, open circuit and closed circuit क्या होते हैं। देखो जब क्या है किसी भी सर्किट में करंट फ्लो करता है तो वो फ्लो करता है positive terminal to negative terminal flow करता है, हमेशा याद रखना है। इसी, इसी की वजह से हम क्या है टू बनाते हैं, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, टू सर्किट्स बनाते हैं। तो क्या है जब बैटरी क्या है कनेक्ट की जाती है किससे, पॉजिटिव टर्मिनल की नेगेटिव टर्मिनल आपस में कनेक्ट की जाती है। अगर तो current flow means circuit complete हो, क्या हो सर्किट क्या हो कंप्लीट हो, उनको क्या बोलते हैं जिसमें करंट या फिर इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करे उनको बोलते हैं क्लोज्ड सर्किट, उनको बोलते हैं क्लोज्ड सर्किट। अगर कहीं से भी सर्किट क्या हो ब्रेक हो, क्या हो ब्रेक हो और इलेक्ट्रॉन्स फ्लो ना करें उनको क्या बोलते हैं ओपन सर्किट। क्या बोलते हैं उनको, ओपन सर्किट बोलते हैं। देखिए यहाँ पे क्लोज्ड सर्किट है, यहाँ पे सब आपस में जुड़े हुए हैं, इलेक्ट्रॉन्स फ्लो कर रहे हैं, इसी की वजह से बल्ब क्या है शाइन कर रहा है। पर यहाँ से क्या है सर्किट ब्रेक है, इसी की वजह से क्या है बल्ब शाइन नहीं कर रहा, बल्ब ग्लो नहीं कर रहा, क्योंकि बीच में क्या है ब्रेक है, ठीक है, टूटा हुआ है। I hope आपको क्लोज्ड सर्किट और ओपन सर्किट क्लियर हो चुके हैं दोनों के दोनों, with the help of diagram किए हैं हमने। नेक्स्ट बात करते हैं कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। कंडक्टर का क्या मतलब है, वो मटेरियल या वो सब्सटेंस जो क्या है अलाउ करें, क्या करें अलाउ करें, परमिशन दे इलेक्ट्रिक करंट को पास होने में या इलेक्ट्रॉन्स को पास करवाने में, इलेक्ट्रिक करंट को पास करवाएं उनको क्या बोलते हैं कंडक्टर्स बोलते हैं। क्लियर। एग्जाम्पल की बात करें metals, human body, human body हमारी जो खुद की बॉडी हमें एक शौक लगता है ना, तो इसका मतलब क्या है हमारे में क्या है करंट फ्लो करता है, ह्यूमन बॉडी में करता है, ठीक है। इसके अलावा एसिड्स, एसिड्स भी क्या है गुड कंडक्टर है, उनमें भी क्या है पास करता है।
जिनमें फ्लो ना करे इलेक्ट्रिक करंट उनको बोलते हैं इंसुलेटर्स। क्या बोलते हैं? इंसुलेटर्स। अगर हम बात करें जितना भी प्लास्टिक है, ठीक है, वो क्या है, एक इंसुलेटर है, उनमें से करंट पास नहीं करता। I hope आपको दोनों की दोनों टर्म्स क्लियर हो चुकी हैं। नेक्स्ट बात करते हैं जी हीटिंग इफेक्ट की। Heating effect of electric current. Heating effect क्या होता है? जब क्या है, यहाँ पे डेफिनेशन पढ़िए, जब इलेक्ट्रिक करंट क्या है फ्लो करता है किसी भी कंडक्टर में और वो क्या हो जाए, हीट हो जाए। क्या हो जाए, वो हीट हो जाए। हीट किसकी वजह से आती है? रेजिस्टेंस की वजह से। किसकी वजह से आती है? रेजिस्टेंस, हमने पीछे टर्म की थी ना, उसकी वजह से। ठीक है जी। तो वर्क डन जब हो जाता है रेजिस्टेंस को ओवरकम करने के लिए, रेजिस्टेंस को ओवरकम करने के लिए जो वर्क होता है ना, जस्ट अ सेकेंड, हाँ जी, जो वर्क होता है, काम करते हैं, उनको क्या बोलते हैं, वो क्या जनरेट करते हैं, हीट जनरेट करते हैं। क्या जनरेट करते हैं? हीट जनरेट करते हैं, उसी को बोला जाता है हीटिंग इफेक्ट। ये क्या है, स्टडी किया था जूल ने। जूल एक पर्सन का नेम है, आपको तो पता ही है। कंप्लीट नेम बात करें जेम्स प्रेस्कॉटी जूल, उन्होंने डिस्कवर किया था हीटिंग इफेक्ट। जैसे हम एग्जांपल ले सकते हैं, हमारी जो प्रेस होती है जिससे हम कपड़े क्या है प्रेस करते हैं ना, उनको वो भी क्या है, हीटर, जो इसमें वाटर गर्म होता है, ये सभी हीटिंग इफेक्ट हैं जो क्या है इलेक्ट्रिक सर्किट पे होते हैं, करंट पास करवाते हैं। ठीक है जी, ये सभी उन्हीं की एग्जांपल्स हैं। कौन कौन से फैक्टर्स पे डिपेंड करते हैं? देखिए, एक तो लेंथ पे, कंडक्टर की लेंथ क्या है, जो क्या है लेंथ है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी कंडक्टर की लेंथ की, जिसमें से करंट या फिर इलेक्ट्रॉन्स क्या है फ्लो कर रहे हैं। I hope आपको हीटिंग इफेक्ट क्या है समझ आ चुका है, क्लियर हो चुका है। इलेक्ट्रिक करंट जब पास करता है किसी भी कंडक्टर में से और वो हीट जनरेट करे, क्या जनरेट करे, हीट जनरेट करे, किसकी वजह से, रेजिस्टेंस की वजह से। ठीक है, रेजिस्टेंस की वजह से जब वो क्या है हीट जनरेट करता है रेजिस्टेंस को ओवरकम करने के लिए, तो उसको क्या बोलते हैं, हीटिंग इफेक्ट बोलते हैं। क्लियर? यहाँ पे थोड़ी सी स्पेलिंग प्रॉब्लम है इलेक्ट्रिक की, ये मत ऊपर वाले चेक कर लेना। क्लियर? नेक्स्ट बात करते हैं इलेक्ट्रिक पावर। इलेक्ट्रिक पावर क्या होता है? देखिए, रेट एट विच जब इलेक्ट्रिक एनर्जी, कौन सी electric energy, just a second, electric energy, electric energy क्या है, डिसिपेट हो जाती है, ठीक है, डिवाइड हो जाती है। किस किस में डिसिपेट होती है? दूसरी फॉर्म ऑफ एनर्जी में, into, just a second, into other form of energy.
दूसरी फॉर्म ऑफ एनर्जी में उनको क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रिक पावर बोलते हैं। पावर का formula P is equal to work done by with respect to time, या फिर आप लोग इसको रेजिस्टेंस में भी चेंज कर सकते हो। कैसे बन जाएगा? R is equal to potential difference का square by R. Just a second, कुछ गड़बड़, सॉरी यहाँ पे P आएगा, जस्ट अ सेकेंड दोबारा लिख देते हैं formula. P is equal to V square means potential difference का स्क्वायर अपॉन रेजिस्टेंस, ये ठीक है, यहाँ पे P आना था पावर, तो इसको क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रिक पावर। और इसकी यूनिट क्या होती है? जूल पर सेकेंड। यहीं से बन गई। देखो वर्क को किस में मेयर करते हैं हम? जूल में, और टाइम को किस में मेयर करते हैं? सेकेंड में। इसको मेयर किया जाता है जूल, तो यूनिट क्या बन गई? जूल पर सेकेंड। इसको हम वाट भी लिख सकते हैं, इसकी जो यूनिट वाट भी होती है, W A double T watt. Electric power को क्या है, वाट में भी मेयर किया जाता है, ठीक है जी। और आई होप आपको यहाँ तक क्लियर हो चुका है। इसी के बेसिस पे आपके एम सी क्यूज़ बनते हैं इन चैप्टर में से, पावर में से पूछ लिया फॉर्मूले के बेसिस पे, इलेक्ट्रिक करंट का, या फिर हमने जो ओम्स लॉ किया है उसके बेसिस पे क्या पूछ सकते हैं आपको, क्वेश्चन पूछ सकते हैं। रेजिस्टेंस क्या होता है, रेजिस्टेंस की यूनिट क्या है, कौन-कौन से कंपोनेंट होते हैं, अल्टरनेट करंट और डायरेक्ट करंट में क्या डिफरेंस है, ये क्वेश्चन बनते हैं। आई होप यहाँ तक आपको क्लियर है। Thank you so much. Please like the video, comment कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। अ-, अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, और अगर आपका कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। किसी भी, अ, चैप्टर के रिलेटेड साइंस के आप कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। लाइक कीजिए एंड कमेंट कीजिए। Thank you so much.